हेलो दिस्कॉस अ कोशन विच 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 बिन आस्किन के वेस्टी सी 2023 टीजिटी साइंस कोशन है अ कॉन्वेक्स लेंस फॉर्म से रियल एंड इन्वेटेड इमेज ऑफ पैंसिल एड डिस्टेंस ऑफ 80 सेंटिमेटर फॉम इट इमेज इस इकुल तो दा साइज ऑफ पैंसि आप इसमें बोला गया है कि जो पैंसिल की इमेज है वो असी सेंटिमेटर बन रही है इसको हम कह सकते हीट आप बराबर है है अब अगर आपने कॉन्वेक्स लेंस के कैसि याद किया हो तो ऐसा तभी पोसिबल हो पाता है जब ऑमजक्ट तो जब object को हम 2F पर रखते हैं, तब उसकी जो image होती है, वो opposite side में 2F पर ही बनती है, ठीक है, और same size की बनती है, convex lens में, तो इसका मतलब यह हुआ, यहां से यहां तक का जो distance है, वो हमें 80 cm given है, और 80 cm किसके बराबर हो जाएगे, 2F के, इसका मतलब focal length कितनी हो जाएगी, 80 upon में 2, यानि कि 40 cm, पावर और focal length में formula होता है, P equal to 1 upon F, लेकिन meter में, और अगर आपको centimeter में करना है, तो यह हो जाता है, 100 upon F, centimeter में, तो 100 upon focal length कितनी है, 40, तो यह कितना है, 0 से 0, 5 upon 2, या फिर 2.5, और क्योंकि convex lens है, तो जो power आएगी, वो positive आएगी, तो हमारा सही answer हो जाएगा, option 2, 2. 2.5 प्लस का, दूसरे तरीका ये भी था, कि V आपको दे रखा है, 80 cm, ठीक है, तो यू भी माइनस के 80 cm हो जाएगा, फिर आप formula लगाते है, 1 upon F equal to 1 upon V minus 1 upon U, उससे focal length निकालते है, तो उससे बढ़िएगी direct, सोचो, कि जब height of image, height of object के equal है, तो object 2F पर रखा होगा, 2F पर रख पर पावर का formula लगा लगे, 100 upon F, इसलिए आपको सारे case याद रखने चाहिए, convex lens के भी, कौन के lens के भी चाहिए, mirror हो है lens, सब formula अगर आपको याद होगा, सब cases याद होगे, तो easily आप बिना formula अप्लाई भी साइद कर पाओगे, जैसे हमने यापर बिना formula अप्लाई, ये वाल कर लिया इसको,